नमस्कार दोस्तों, Shyam classes ringus में आपका स्वागत है। मैं सुरेश कुमार एक बार फिर से आपके साथ। और दोस्तों, आज आपकी जो आईटीआई की एग्ज़ाम हुई है फ़र्स्ट ईयर की आल ट्रेड की, तो आज अभी हम जो आपको आंसर की बताएंगे वो फुल डिटेल से बताएंगे और विस्तार से बताएंगे। तो जल्दी से वीडियो पूरा देखना और मिलान कर लो कि आपका क्या सही है क्या गलत है, क्योंकि बहुत से बच्चों के कमेंट भी आ रही कि सर को कितने नंबर पासिंग मार्किंग के लिए चाहिए, किस प्रकार के। तो मैं आपको सारी चीज़ डिटेल से बताऊंगा कि आपने सीट में कहाँ पर काम किया है तो कितने नंबर मिलेंगे क्या पर, क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत से बच्चे सीट के बैक कवर पर भी डायग्राम बना रहे, तो ये उनके लिए अच्छा संकेत नहीं है, क्योंकि हमेशा सीट फ्रंट पर डायग्राम बनाते हैं, वहीं जांच किए जाते हैं। और ये बात मैंने कल आपको लास्ट पेपर हल कराते वक्त ही बोला था कि सभी डायग्राम जो आपको अच्छे से क्वेश्चन आए वो सामने हल करना है। तो दोस्तों, अगर चैनल को पहली बार विजिट करे हो तो सब्सक्राइब करना, जिससे अगली क्लास को आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। साथ ही अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो उसको लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करना। तो मैं विस्तार से स्पष्ट करूँगी आपकी I T I N C V T हो भले एस सी वी टी हो भले किसी भी ट्रेड की हो। तो देख लो आपके सामने लगभग एक प्रकार की आंसर की जारी कर हो रही है। तो मैं पूरी चीज़ें आपको डिटेल से बताऊंगा कि यहाँ पर किस प्रकार की होगी। तो सबसे पहले मैं क्लियर कर दूँ कि अगर आपने ड्राइंग शीट के फ्रंट में अगर जो डायग्राम बनाए हैं करेक्ट, तो आपके लिए अच्छा परिणाम रहेगा। अन्यथा जिस भी लड़के ने ड्राइंग शीट के पीछे डायग्राम बनाया है तो वह बहुत ही कम चांसेस है, पहली बात तो चेक नहीं होंगे। तो फिर आप कहोगे सर ये क्या हुआ, हमने तो इस ऐसे किया था वैसे किया था। यही रीज़न हो जाता है, पास हो जाते हो लेकिन अच्छे नंबर नहीं आते हैं, क्योंकि जो क्वेश्चन आपको अच्छे से आ रहा हो उसने उसे आप पीछे कर देते हो, जो क्वेश्चन नहीं आ रहा उसे आगे कर देते हो। आज मैंने एग्जाम में यही चीज़ नोट की, बहुत से बच्चों ने जो क्या कर रहे थे कि बहुत से क्वेश्चन बैक पेज पे कर रहे थे, उनको बताने के बावजूद कि सभी काम आपको फ्रंट साइड पे करने हैं। आसानी से अगर आप चाहते तो आसानी से तीन या चार क्वेश्चन कवर हो रहे थे, लगभग आपके तीन क्वेश्चन कवर हो रहे थे। मैंने बहुत से बच्चों को देखे थे जिन्होंने लगभग अच्छे से क्लास देखी है, पढ़ाई की है, उन बच्चों ने एकदम सफाई से कार्य किया। और ध्यान रखना है engineering drawing में जिस बंदे ने सफाई से कार्य किया है उसको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। तो मैं स्टार्ट करता हूँ, आपको दिखाता हूँ किस प्रकार की यह आंसर की जारी हुई है। तो दोस्तों ये तो आया था आपका पेपर। अब पेपर में देख लो, एक तो आपका बाल पिन बॉल पिन हैमर, एक है डबल एंडिंग स्पिनर, जो भी आपको किस चित्र में दिखाएगा और मैं और अच्छे से आपको दिखा देता हूँ। देखो दोस्तों ये आपका बाल पिन, ये देखो वास्तविक डायग्राम है, बल्कि आप वैसे बनाओ तो वैसे इसमें ध्यान रखना, इसमें भी आपकी एकदम क्लियरिटी यानी सफाई होनी चाहिए, जो मैं भी आपको वो वास्तविक भी दिखाऊंगा आप किसी प्रकार बनाना चाहिए था। तो ये तो, तो आपका बाल पिन हैमर, जिस लड़के ने भी अगर ऐसा बनाया है तो मानता हूँ एकदम करेक्ट नहीं बताया, क्योंकि ये ओरिजिनल है वैसे होता है। और दूसरा आपका दिखा रहा हूँ स्पिनर यानी डबल हैंड स्पिनर, बहुत से बच्चों ने बनाए हुए हैं, बहुत से बच्चों ने क्या पता कैसा बनाया, मैंने देखा था ड्राइंग शीट में, मालूम नहीं था कि किस प्रकार क्या बनाया यार। एकदम ईजी बताओ इसमें कहाँ दिक्कत है। देखो मैं बना के दिखा दूँ, ये बीच में रेखा खींची, फिर इसको थोड़ा सा इधर घुमा के थोड़ा ये लिया, ये थोड़ा इधर, फिर थोड़ा इधर, फिर इधर, ये लो, कहाँ दिक्कत आ रही बताओ। फिर ये भी इसी प्रकार ये आ गया, फिर इधर तीस डिग्री, फिर इधर आ गया, गया। बताओ कितना इजी था दोस्तों, लेकिन जिस बंदे ने बनाया उसको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। तो ये था आपका डबल। अब बात करो आपका दूसरा क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन को लेकर बच्चों को अभी भी कंफ्यूज होगा, सर क्या है क्या है ये हुआ। तो देखो रीड डाई, यानी इसमें रीड डाई यानी इसमें जो आपकी डायमेंशन रेखा नहीं दर्शाई गई है, इसमें मिसिंग डायमेंशन इन एनी, यानी इस डायग्राम में जो भी एनी वन मिसिंग लाइन रह गई है वह दर्शानी थी। तो लगभग इसमें मेन है दोस्तों, एक तो ये, एक तो ये दे माना कि ये आपका इसमें फाइव दर्शा रखा चौदह एम एम कितना है, लेकिन इसकी बीच की दूरी ये ये दर्शा दी, माना इसको ये दर्शा दी, लेकिन बीच में ये दर्श बच रहे हैं इधर, तो आपको कुल मिला के यहाँ पर पाँच एम एम इधर पाँच एम एम ये दर्शाना था और बाहर की तरफ एरोड इस प्रकार इनके बाद ध्यान रखना, जहाँ पर रेखा की लंबाई दस एम एम से कम होती है तो उसमें क्या होता है, विस्तार रेखा के बाहर की तरफ एरोड बनाए जाते हैं। तो इस प्रकार एरोड जिस बंदे ने बनाया है एकदम करेक्ट है। उस प्रकार इसमें किसी प्रकार दिक्कत नहीं। एक इसकी माप इधर ये लिखनी थी, यानी इस वर्ताकार आकृति की बाकी माप। तो इस प्रकार दो मिसिंग थी, जिस बंदे ने दो मिसिंग क्लियर कर दी उसको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। तीसरा क्वेश्चन है drawing the symbol first angle projection and third angle projection. ठीक है दोस्तों, यानी इसमें आपको फर्स्ट एंगल और थर्ड एंगल जो आ, इसमें देगा चालीस एम एम, यानी जो बड़े वर्त का डाया है व्यास है वो कितना चालीस एम एम। जो देख लो आपको मैंने लगभग पहले भी क्लियर करा दिया था, एक बार अभी और क्लियर करा दूँ। देखो ये बनाना था आपको, बहुत से बच्चों ने क्या पता, मैं तो क्या बताऊँ यारो, मैं दो तीन I T I में गया था तो पहले तो मैंने करा दिया कोई I T I, लेकिन दूसरे में जहाँ पहुँचा जहाँ बच्चों ने क्या रखा कर रखा था, यानी इसको तो थर्ड एंगल बना दिया था, इसको फर्स्ट एंगल बना दिया था, फिर कोई बात नहीं, इनका अच्छा बन गया मेरे हिसाब से, कोई दिक्कत नहीं फिर भी। तो ये आपका फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन का सिंबल ये था, यानी इसमें क्या था, ये तो आपकी दो सेमी की रेखा थी, ये चार सेमी की, और जो इसका स्पेस है ये भी क्या था, चार सेमी का था, और बीच में ये छोटा वर्ड दो सेमी का और ये चार सेमी का। अब ये बीच में सेंटर रेखा भी गुजारना जरूरी है, ध्यान रखना, क्योंकि आपका माना ये क्वेश्चन दस नंबर का है तो दस नंबर में ये चार चार नंबर के तो ये प्रतिचिन्ह, लेकिन एक एक नंबर की आपकी ये सेंटर रेखा है। अब सेंटर क्या होती है, तीन एम एम लंबी डैश, फिर एक एम को गए, फिर एक एम की रेखा, फिर तीन एम लंबी डैश, फिर एक एम की रेखा, एक एम का डैश, इस प्रकार सेंटर रेखा आती है। इसी प्रकार आपका थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में, अब इसमें देखो, इसमें तो पहले, अब इसमें क्या आपके जो वर्ताकार आकृति है, जो आपके फर्स्ट एंगल में तो क्या हो रही है, बाद में बन रहा है, और थर्ड एंगल में क्या होता है, पहले वर्ताकार आकृति में दो का ये वर्त है और चार का ये, फिर इसमें अब इन दोनों के बीच में ध्यान रखना दोस्तों, ये भी स्पेस होना चाहिए, यानी आपका ये चार के एम तो इसके बीच में चार सेमी का गैप होना चाहिए, इसके भी नंबर मिलेंगे ध्यान रखना, और इसके बाद में एक सेमी की, दो सेमी का ये, चार सेमी का, तो इस प्रकार ये प्रतिचिन्ह ये भी था। तो जिस बंदे ने इस प्रकार बनाया इसको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। अब बात करें आपका क्वेश्चन नंबर चार, ये था महत्वपूर्ण, काफ़ी इजी क्वेश्चन था। इसमें देखो दोस्तों, इस तरफ ये अंदर रेखा जा रही तो इसकी आपको आदर्श रेखा इस प्रकार दर्शन थी और इसी की आदर्श रेखा ऊपर भी आएगी। अब आपने अगर फटाया कि आदर्श की लंबाई चौड़ाई की होती है तो तीन एम लंबा डे, दो एम का गैप, तीन एम लंबा डे, दो एम का गैप, इस प्रकार की आपकी आदर्श रेखा बन रही थी। जिस बंदे ने इस प्रकार बनाया तो एकदम करेक्ट है। अभी मैं इसके आंसर की ओर दिखा देता हूँ आपको। तो देखो दोस्तों इसके आंसर किस प्रकार है, ये लो, ऐसा तो बनाया होगा आपने, वो तो भी रियल में था। देखो इस प्रकार का बॉल पेन, इनके नाम भी लिखने थे। मैंने अभी पिछली क्लास में आपको बताया था कि नाम के कितने अंक, किसके क्या नंबर है। अगर आपने नहीं देखा तो पहली क्लास में देखो, मैंने पांचों क्वेश्चनों के नंबर डिवाइडेशन करके बताए किसमें कितने नंबर डिसाइड किए गए। ये आपका डबल एंडिंग स्पिनर, दोनों के लिए अच्छे गए, ईजी था काफ़ी। ये आपका प्रतिचिन्ह जो मैंने आंसर की मैं पहले बताया था, अभी बता रहा हूँ, देख लो एकदम करेक्ट है। और चौथा नंबर आपका आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन का, देख लो आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन जिस बंदे ने इस प्रकार बनाया है। दूसरी बात, इस आइसोमेट्रिक को आपको थर्ड एंगल प्रोजेक्शन है, इसमें आपको थर्ड एंगल प्रोजेक्शन का सिंबल भी बनाना था, यानी कैसे इस प्रकार का सिंबल भी बनाना था। और जिस बंदे ने ये बना क्या है उसको दो नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे, और जिसने ये गलती कर दी उसको दो नंबर कम मिलेंगे, क्योंकि मैंने हर क्लास में आपको बताया था कि इसमें ये सिंबल ज़रूर बनेगा, और जिस बंदे ने बनाया है उसका एकदम करेक्ट है, उसके बीच में बीस नंबर आएंगे। इस प्रकार ये एरोइड के भी नंबर है, यानी आपका ये क्या है, दो नंबर इसके, दो नंबर इसके, चार, और ये आपका जो है दो नंबर सिंबल के छः नंबर पक गए अगर एरोड इस प्रकार बना के आए हो। वैसे आपके चार नंबर का ये है, चार नंबर का ये है और चार नंबर का ये है, सोलह नंबर का डिवाइडेशन ऐसे है और ये बच गए जो। अब बात करें आपका दो नंबर क्वेश्चन, तो दो नंबर क्वेश्चन दोस्तों इस प्रकार है, देख लो जिस बंदे ने इस प्रकार बना के आए हैं, देखो मैंने ये माप दर्शा दिया वर्थ की, देखो पंद्रह, इधर आपकी चौबीस ये थी पहले, ये भी चौबीस ये भी थी, बल्कि आपकी चौदह चौदह मैंने दर्शा दी। तो इस प्रकार इस बंदे ने ये बनाया है तो उसका भी एकदम करेक्ट है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ। आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। आपका अपना कीमती समय देने के लिए तहे दिल से धन्यवाद।